नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार माघ माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी को Jaya ekadashi के नाम से जाना जाता है। Jaya ekadashi को भीष्म एकादशी या भूमि एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। मान्यता है कि Jaya ekadashi के दिन भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की पूजा अर्चना करने से सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है और हर कार्य में सफलता प्राप्त होती है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2024 में Jaya ekadashi कब है, 19 या 20 फरवरी को एकादशी की तिथि क्या रहेगी, व्रत की विधि क्या है, व्रत की कथा क्या है और पारण का समय क्या रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी एकादशी व्रत की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। एकादशी के दिन व्रती को ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाना चाहिए। उसके पश्चात स्वच्छ वस्त्र धारण करें, व्रत का संकल्प ले। इसके पश्चात घर के मंदिर में पूजा अर्चना करें। उसके बाद लकड़ी की एक साफ चौकी पर पीले रंग का वस्त्र बिछाकर शंख, चक्र, गदा धारण किए हुए चतुर्भुज स्वरूप भगवान विष्णु की मूर्ति या उनकी तस्वीर की स्थापना करें। पंचामृत से अभिषेक करें, रोली, फल, तुलसी के पत्ते आदि अर्पित करें। सफेद फूल और मिष्ठान अर्पित करें। घी के 5 दीपक जलाएं। दीपक जलाने के पश्चात एकादशी व्रत की कथा को पढ़े या सुने। विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें। भगवान विष्णु को भोग लगाएं। भगवान विष्णु की आरती करें। द्वादशी तिथि पर शुभ मुहूर्त में व्रत का पारण करें। साल 2024 में Jaya ekadashi 20 फरवरी 2024 दिन मंगलवार को है। पारण का समय रहेगा 21 फरवरी 2024 दिन बुधवार को सुबह छह बजकर पचपन मिनट से नौ बजकर ग्यारह मिनट तक। पारण तिथि के दिन द्वादशी समाप्त होने का समय रहेगा सुबह ग्यारह बजकर सत्ताईस मिनट पर। एकादशी तिथि का आरंभ होगा 19 फरवरी की सुबह आठ बजकर उनचास मिनट पर और समाप्ति होगी 20 फरवरी की सुबह नौ बजकर पचपन मिनट पर। एकादशी की व्रत कथा के अनुसार एक बार इंद्र की सभा में अप्सराएं नृत्य कर रही थी। सभा में प्रसिद्ध गंधर्व पुष्पवंत, उनकी लड़की पुष्पवती तथा चित्रसेन की स्त्री मालिनी और उनका पुत्र माल्यवान भी थे। उस समय पुष्पवती माल्यवान को देखकर मोहित हो गई और काम का भाव उनके मन में जाग गया। उसने अपने रूप, सौंदर्य, हाव भाव से माल्यवान को कामासक्त कर दिया। रूपवती के अद्वितीय रूप के कारण माल्यवान भी कामासक्त हो गया। उन्हें अलग करने के लिए राजा इंद्र ने दोनों को बुलाकर नाचने का आदेश दिया। इंद्र का आदेश सुनकर दोनों ही नाचने तो लगे, लेकिन कामातुर होने के कारण सही से नृत्य नहीं कर पा रहे थे। इंद्र सब समझ गए और उन्होंने क्रोधित होकर दोनों को श्राप दे दिया कि तुम दोनों स्त्री पुरुष के रूप में मृत्युलोक में जाकर पिशाच का रूप धारण करो और अपने कर्मों का फल भोगो। इंद्र के श्राप के कारण दोनों हिमालय पर पिशाच बनकर दुखपूर्वक अपना जीवन व्यतीत करने लगे।
दोनों को पूरी रात नींद नहीं आती थी। एक दिन पिशाच ने अपनी स्त्री से कहा, मालूम हमारे पूर्व जन्म में ऐसे कौन से पाप किए हैं जिससे हमें इतनी कष्टदायी पिशाच योनि प्राप्त हुई है। तभी एक दिन अचानक दोनों की भेंट देवर्षि नारद से हो गई। देवर्षि नारद ने उनके दुख का कारण पूछा तो पिशाच ने यथावत वे संपूर्ण बातें कह सुनाई जिसके कारण पिशाच योनि प्राप्त हुई थी। तब नारद जी ने उन्हें माघ माह के शुक्ल पक्ष की Jaya ekadashi का संपूर्ण विधि विधान बतलाकर उसे करने को कहा। नारद के परामर्श से दोनों ने पूरे विधि विधान से Jaya ekadashi का व्रत रखा और पूरी रात भगवान नारायण का स्मरण करते हुए रात जागते हुए बिता दी। दूसरे दिन प्रातःकाल होते ही भगवान विष्णु की कृपा से उनकी पिशाच देह छूट गई और दोनों फिर से पूर्व शरीर को प्राप्त होकर इंद्रलोक में पहुंच गए। वहां जाकर दोनों ने इंद्र को प्रणाम किया तो इंद्र भी उन्हें पूर्व रूप में देखकर हैरान हो गए और पूछा कि तुमने अपनी पिशाच देह से किस प्रकार छुटकारा पाया। तब दोनों ने पूरा वृत्तांत सुनाया। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।